दोस्तों, आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक रहेगा एक इंग्लिश पोएट Robert Browning की एक फेमस पोएम the Patriot. ये जो टाइटल में वर्ड है Patriot, Patriot का मतलब होता है दोस्तों देशभक्त, जो इंसान देश से बहुत प्यार करता हो। ये कोई बहुत बड़ी पोएम नहीं है, बड़ी छोटी सी पोएम है, छह स्टेंजा की पोएम है। स्टेंजा भी पाँच पाँच लाइनों के हैं और इस पोएम को Robert Browning ने ड्रामेटिक मोनोलॉग की फॉर्म में लिखा है। ड्रामेटिक मोनोलॉग क्या होता है? जिसमें एक स्पीकर होता है। इस पोएम में भी एक इंसान की बात की यहाँ पे Robert Browning ने, जो कि एक Patriot था, यानी देशभक्त था, जो देश की बात करता था, देश के लिए लड़ता था। अब दोस्तों उसकी कहानी कुछ ऐसे है कि पहले पहले तो लोग उसको बहुत प्रेज करते थे, यानी बहुत पसंद करते थे एज अ हीरो, ऐसे मानते थे जैसे ये हमारी कंट्री का हीरो है। लेकिन फिर बाद में उसी को लोग हेट करने लगे, नफरत करने लगे उससे। तो हम लोग पोएम शुरू करते हैं, हमको सब समझ में आ जाएगा। पोएम की शुरुआती लाइन है ये बोलती है, it was roses, roses, roses यानी गुलाब के फूल, ऑल the way. ये पोएम की शुरुआती लाइन है, वो देशभक्त बोल रहा है कि it was roses यानी गुलाब के फूल। जब मैं चलता था तो मेरे रास्ते में गुलाब के फूल बरसे हुए पड़े रहते थे, बरसाए जाते थे मेरे रास्ते में। और उन्हीं गुलाब के फूलों के साथ में विथ मेटल, मेटल भी एक टाइप का फूल ही होता है, बड़ा खूबसूरत फूल होता है, उसको गुलाबों के साथ मिक्स करके मेरे पाथ यानी कि मेरे रास्ते में फैला दिया जाता था। The house roof seemed to heave and sway, मतलब ऐसा लगता था जैसे घरों की छतों पर लोग निकल आए हैं और मुझे चीयर करते थे, ऐसा माहौल था। The church spires flamed, such flags they had a year ago on this very day. इन लाइनों का मतलब यह है कि जब वो निकलता था रास्तों से तो लोग उसकी बड़ी रिस्पेक्ट करते थे, ऐसे जैसे वो कोई झंडे गाड़ कर आया है। यहाँ पर वो देशभक्त क्या बोल रहा है, a year ago on this very day, एक साल पहले आज ही के दिन लोग मुझे इतना रिस्पेक्ट से देखते थे। एक साल पहले जब मैं रास्ते से निकला करता था तो लोग मुझे देखने को तरस जाते थे, मतलब जैसे कोई सेलिब्रिटी निकल रहा हो, ऐसे भीड़ जमा हो जाती थी। घरों की छतों पर लोग मुझे देखकर चिल्लाते थे। ऐसी दीवानगी थी लोगों में एक साल पहले मेरे लिए। और इसके अलावा सेकंड स्टेंजा में बोलते हैं कि हवा में घंटियों की आवाज़ गूंज रही थी। The air broke into a mist with bells, यानी जीत की खुशी में जो घंटियां बजाई जाती है उसकी आवाज़ हवा में गूंज रही थी मेरे लिए। इन सब के अलावा जो पुरानी दीवारें थी वो लोगों की गूंज से, चिल्लाने से कांप रही थी। अब क्योंकि वो पुरानी दीवारें थी, the old walls rocked, rocked मतलब कांप रही थी, with the crowds and cries, मतलब भीड़ से और भीड़ के चिल्लाने से। अगर उस वक्त मैंने लोगों से कहा होता, वो देशभक्त कह रहा है, हैड I said, उस वक्त लोगों से मैंने कहा होता, गुड फॉक्स, कि प्यारे लोगों, mere noise repels but give me your sun from yonder skies, मतलब सिर्फ ये चिल्लाने से काम नहीं चलेगा, तुम मुझे अपने आसमानों से अपना सूरज यानी एनर्जी का सोर्स ला कर दे दो। मतलब तुम्हारी जिंदगी में जो सबसे प्यारी चीज़ है वो मुझे लाकर दे दो।
तो इसका जवाब वो पता है क्या देते हैं? यहाँ पे वो देशभक्त बोल रहा है they had answered, वो इसका जवाब देते एंड आफ्टरवर्ड what else, कि इसके बाद क्या, इसके बाद फिर क्या। मतलब उस वक्त इतना लोगों के दिलों में प्यार था इसके लिए कि वो चीज़ तो इसे लाकर दे ही देते, बल्कि और ऊपर से इससे पूछते कि इसके अलावा और क्या चाहिए आपको। तीसरे स्टेंजा में देशभक्त बोलता है कि अफसोस, वो मैं था जिसने सूरज को पकड़ने के लिए उनके लिए छलांग लगाई। यहाँ पे अलैक का मतलब है अफसोस। It was I, वो मैं था, हु लीप्ड, जिसने छलांग लगाई एट the सन, सूरज को पकड़ने के लिए। सूरज पकड़ने के लिए मैंने छलांग इसलिए लगाई ताकि मैं वो सूरज अपने प्यारे दोस्तों को दे सकूँ। To give it my loving friends to keep, ताकि मैं अपने प्यारे दोस्तों को वो सूरज रखने के लिए दे दूँ। इस लाइन का मतलब यह है कि मैं सारी खुशियाँ अपने दोस्तों को देना चाहता था, और अगर ये काम मैंने ना किया होता तो कोई और इंसान इस काम को नहीं कर सकता था। Not man could do have I left undone. अगर मैं ये काम नहीं करता, I left undone, तो not man could do, ये काम कोई और नहीं कर सकता था। और आज तुम देख सकते हो कि ये मैंने क्या बोया और क्या काटा। And you see my harvest and what I reap, क्या बोया और क्या काटा। इसी दिन now a very day, now a year is run, कि एक साल गुजर चुका है और आज देखो क्या हाल है, कि मैंने इन्हीं लोगों के लिए इतना कुछ किया और आज देखो मुझे किस तरह से ट्रीट किया जा रहा है एक साल बाद में। चौथे स्टेंजा में बोलते हैं कि देखो अब घरों की छतों पर कोई नहीं है। There is nobody on the house tops now, कि घरों की छतों पर अब कोई नहीं है सिवाय कुछ पैरालाइज लोगों के जो कि घरों की छतों की खिड़कियों पर बैठे हुए हैं, जिनके दिलों में मेरे लिए प्यार नहीं है। जट जस्ट अ पैलसीड, पैलसीड मतलब पैरालाइज लोग, few at the windows set, मतलब जो विंडोज़ पर बैठे हुए हैं जिनके दिलों में मेरे लिए प्यार नहीं है, वो लोग ही बैठे हुए हैं। कहाँ गई वो भीड़, कहाँ गई वो भीड़ जो मेरे लिए झंडे लहराया करती थी, जो मेरे लिए चिल्लाया करती थी आज एक साल बाद। तो लोग कहाँ गए, लोग कहाँ गए? तो यहाँ पर वो देशभक्त बोल रहा है कि लोग शैम्बल्स गेट पर हैं, जहाँ से मेरी फांसी ठीक से देखी जाएगी। For the best of the sight is all allow at the shambles gate. मेरी फांसी मुझे सजा दी जा रही है आज एक साल बाद में। या फिर अगर इससे भी अच्छी जगह देखनी है मेरी फांसी की तो स्कैफोल्ड फूट पर देख लो। यहाँ पर पोएट बोल रहे हैं स्कैफोल्ड फूट एक ऐसी जगह है जहाँ पर खड़ा करके लोगों को फांसी दी जाती है। और better yet by the very scaffold foot I trow. Next stanza में वो देशभक्त बोलता है कि मैं बारिश में आगे बढ़ रहा हूँ, जितनी बारिश की नीड नहीं है।
I go in the rain and more than needs, इतनी बारिश की ज़रूरत नहीं है। यानी ये जो देशभक्त है इसको फांसी दिलवाने ले जाया जा रहा है। ये कह रहा है कि मेरे हाथों पर रस्सी बांधी गई है जिससे मेरे हाथ में चुभन सी हो रही है, मेरे हाथ कट रहे हैं उससे। A rope cut both my wrist behind, और इस वक्त मुझे फील हो रहा है जैसे मेरे माथे से खून बह रहा है। And I think by the feel my forehead bleeds, my forehead bleeds, मेरे माथे से खून निकल रहा है। और ऐसा किस लिए हो रहा है कि मेरे माथे से खून निकल रहा है? वो कहते हैं कि जिन लोगों के पास दिमाग है ना, वो लोग मेरे ऊपर पत्थर फेंक रहे हैं। जो एक साल पहले मैंने गलतियां की है ना, उसके लिए जो लोग मुझे हीरो मानते थे वही लोग मुझ पर आज पत्थर फेंक रहे हैं। फॉर दे फ्लिंग, फ्लिंग मतलब पत्थर फेंक रहे हैं। हुएवर हैज़ द माइंड, जिनके पास दिमाग है। Stones at me for my years misdeeds, मेरी एक साल पहले की गलतियों के लिए मुझ पर पत्थर फेंके जा रहे हैं। आखिरी वाले स्टेंजा में वो देशभक्त बोलता है कि ऐसे मैं आया और ऐसे मेरी मौत हुई। Thus I entered and thus I go, ऐसे मैं आया और ऐसे मेरी मौत हुई। और ऐसा माहौल हो गया, जो लोग मेरे लिए तालियां बजाया करते थे, चिल्लाया करते थे, वो भी खुश होकर ज़मीन पर गिर पड़े मेरी मौत पे। In such triumphs people have dropped down dead, कि लोग खुशी से गिर गए, पागल हो गए मेरी मौत पर। अब मेरी मौत हो चुकी है तो गॉड मुझसे क्वेश्चन पूछेंगे। God might question, paid by the world what does thou owe me. इन लाइनों को गॉड ने बोला है। गॉड बोलते हैं कि तुमने जो किया उस सब की सज़ा तो तुम्हें दुनिया नहीं दे दी, भाई वर्ल्ड नहीं दे दी, तो तुम मुझसे क्या चाहते हो अब, अब मैं क्या करूं? तो अब गॉड के पास करने को कुछ नहीं है, तो गॉड मुझे सेफ रखेंगे। I am safer सो, मैं गॉड के पास सेफ रहूंगा। Now instead it is God shall repay, कि गॉड ही अब इस बात को रीपे करेंगे। तो यहाँ पर ये पोएम खत्म होती है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ इसका मेन आइडिया आपको समझ में आया होगा कि क्रिटिक्स कितना जल्दी आपके हेटर्स बन जाते हैं। जो लोग आपकी तारीफ करते हैं वही आपके कट्टर दुश्मन बन जाते हैं, वही आपकी बुराइयों पर उतर आते हैं। यहीं पर ये पोएम खत्म होती है दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।